नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का EKAAKSH TUTORIALS पर। मैं हूं गौरव। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम सामान्य अध्ययन के महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे और यह प्रश्न आने वाले एग्ज़ाम्स जैसे कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा RO ARO 2016 का मेंस एग्ज़ाम हो या बीईओ का मेंस एग्ज़ाम है और अन्य एग्ज़ाम्स की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले कि वीडियो को शुरू करें, आपसे रिक्वेस्ट है, यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आपको सभी नोटिफिकेशन समय से मिल सकें। चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, चित्रकूट जलप्रपात किस नदी पर अवस्थित है? तो यह इंद्रावती नदी पर अवस्थित है। ओके, नेक्स्ट, दूध सागर जलप्रपात किन राज्यों की सीमा पर अवस्थित है? तो यह दो राज्यों की सीमा पर अवस्थित है, कर्नाटक और गोवा की। और किस नदी पर अवस्थित है यदि यह पूछा जाता है प्रश्न में, तो आंसर होगा मांडवी नदी पर। किस नदी पर? मांडवी नदी पर अवस्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री, भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील का क्या नाम है और यह किस नदी पर अवस्थित है? तो इस झील का नाम है गोविंद सागर झील और यह सतलज नदी पर अवस्थित है। किस पर? सतलज नदी पर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, नर्मदा नदी किन दो पर्वतों के बीच से होकर बहती है? तो यह सतपुड़ा और विंध्य पर्वत के बीच से बहकर, बीच से होकर बहती है। Okay, next question number five, Jamshedpur किस नदी के किनारे अवस्थित है? तो यह स्वर्ण रेखा नदी के किनारे अवस्थित है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, यूरोप का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? तो उसका नाम है अल्ब्रुस पर्वत। क्या नाम है? अल्ब्रुस पर्वत। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, ट्रैकोमा नामक बीमारी से मानव शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो यह आंख से संबंधित बीमारी है। किससे? आंख से संबंधित। क्वेश्चन नंबर एट, नाखून पॉलिश अपसारक के रूप में किस रसायन का उपयोग किया जाता है? तो इसमें प्रयोग किया जाता है एसीटोन का। किसका? एसीटोन। क्वेश्चन नंबर नाइन, प्राकृतिक रबर किसका बहुलक है? तो यह आइसोप्रीन का बहुलक है। किसका? Isoprene. Next question number ten, calamine किस धातु का अयस्क है? तो कैलामाइन जिंक का अयस्क है। किसका? जिंक का। क्वेश्चन नंबर इलेवन, चीनी का पानी में घुलना किस प्रकार का परिवर्तन है? तो यह एक भौतिक परिवर्तन है। भौतिक परिवर्तन, रासायनिक परिवर्तन से संबंधित प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो भौतिक परिवर्तन है चीनी का पानी में घुलना। कोशिका का श्वसनांग किसको कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है। तो इसका आंसर है माइटोकॉन्ड्रिया, या इसको पावर हाउस भी कहा जाता है, कोशिका का power house. Okay, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, मनुष्य में रक्त के शुद्धिकरण की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो यह कहलाती है डायलिसिस। क्या कहलाती है? डायलिसिस। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, फाइलेरिया नामक रोग में शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो इसमें लसीका ग्रंथि को प्रभावित करता है यह रोग। किसको? लसीका ग्रंथि को। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, राइबोफ्लेविन किस विटामिन का रासायनिक नाम है? तो यह विटामिन बी टू का रासायनिक नाम है, विटामिन बी टू का। सभी विटामिन के रासायनिक नाम आपको याद होने चाहिए। फ्रेंड्स, जैसा कि तो फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा जो यूपीपीसीएस प्री का एग्ज़ाम संपन्न कराया गया है, उसमें जो सामान्य अध्ययन का प्रथम प्रश्न पत्र आपने देखा जीएस का, उसमें फैक्ट्स काफ़ी पूछे गए थे प्रश्नों में। तो हमें फैक्ट्स भी याद करने होंगे और कंसेप्ट भी क्लियर होना चाहिए। कोशिश ये होनी चाहिए कंसेप्ट भी क्लियर हो, जिससे कि जो ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न पत्र होते हैं, जैसे RO ARO का मेंस के एग्जाम में जो जीएस का ऑब्जेक्टिव प्रश्न पत्र होगा, और यूपी विधान परिषद RO ARO में जो सचिवालय के लिए यूपी विधान परिषद की वैकेंसी निकली RO ARO की, उसका प्रश्न पत्र है, या आने वाली जो नई वैकेंसी हैं उनमें सामान्य अध्ययन के जहाँ पर ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर आएगा सामान्य अध्ययन का, तो उसके लिए आपको फैक्ट्स याद होने चाहिए, अधिक से अधिक फैक्ट्स, और कोशिश करें कि कंसेप्ट भी क्लियर हो, क्योंकि कंसेप्ट पर आधारित भी प्रश्न पूछे जाते हैं। ठीक है, तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या है। दूध के प्रोटीन को पचाने वाले एंजाइम का क्या नाम है? तो इसका नाम है रेनिन एंजाइम। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो यह लंदन में अवस्थित है, यूनाइटेड किंगडम यूके में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एटीन, भागीरथी एवं अलकनंदा नदियां किस स्थान पर मिलती हैं? तो वह स्थान कहलाता है देवप्रयाग। क्या कहलाता है? देवप्रयाग। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, किस महाद्वीप में देशों की संख्या अधिकतम है? तो अफ्रीका महाद्वीप में देशों की संख्या अधिकतम है। इसके बाद दूसरे नंबर पर कौन सा महाद्वीप है जहां पर देशों की संख्या अधिकतम है? तो सेकेंड लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट होगा एशिया। एशिया में सर्वाधिक है, अफ्रीका के बाद एशिया में सर्वाधिक देश हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, न्यूयॉर्क शहर किस नदी के किनारे स्थित है? तो न्यूयॉर्क शहर हडसन नदी के किनारे स्थित है। ओके, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, भारतीय संविधान के अंतर्गत किस अधिकार को चवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा मौलिक अधिकारों की श्रेणी से हटा दिया गया है? तो संपत्ति का जो अधिकार है इसको मौलिक अधिकार की श्रेणी से हटा दिया गया है। ओके, अब ये Indian Polity से प्रश्न शुरू है यहाँ से क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन से। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, भारतीय संविधान के अंतर्गत अनुच्छेद 43 का 43 ए में क्या प्रावधान है? तो इसमें प्रावधान किया गया है उद्योगों के प्रबंधन में श्रमिकों की उचित भागीदारी के लिए नियमों का, विधि का निर्माण करना, ये प्रावधान है। क्वेश्चन नंबर 23, भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों और वस्तुओं का संरक्षण करना, इससे संबंधित प्रावधान किया गया है? तो यह किया गया है अनुच्छेद 49 में, अनुच्छेद उनचास। क्वेश्चन नंबर 24, भारतीय संविधान में संसद को संविधान संशोधन की शक्ति किस अनुच्छेद के अंतर्गत प्रदान की गई है? तो यह अनुच्छेद 368 के तहत प्रदान की गई है और भाग 20 में जो है यह शक्ति प्रदान की गई है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। क्वेश्चन नंबर 25, राज्यसभा किसी साधारण विधेयक को कितने समय तक के लिए रोक सकती है? तो अधिकतम 6 महीने तक के लिए रोक सकती है। और यदि ये पूछा जाए कि किसी धन विधेयक को राज्यसभा कितने समय तक के लिए रोक सकती है, तो आंसर होगा अधिकतम 14 डेज के लिए, अधिकतम 14 दिन के लिए। क्वेश्चन नंबर 26, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति को संवैधानिक एवं सार्वजनिक महत्व के मामलों पर उच्चतम न्यायालय से परामर्श लेने का अधिकार प्राप्त है? तो इसका आंसर है अनुच्छेद 143 के तहत राष्ट्रपति को यह अधिकार प्राप्त है। क्वेश्चन नंबर 27, भारत में स्थानीय शासन का जनक किसको कहा जाता है? तो यह कहा जाता है लॉर्ड रिपन को। किसको? लॉर्ड रिपन को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 28, वनस्पति तेलों के हाइड्रोजनीकरण के लिए उत्प्रेरक के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है, किसका उपयोग किया जाता है? तो यह किया जाता है निकिल उत्प्रेरक का। किसका है? उत्प्रेरक का नाम क्या है? निकिल। क्वेश्चन नंबर 29, गामा किरणों की खोज किस वैज्ञानिक द्वारा की गई थी? तो यह रदरफोर्ड के द्वारा की गई थी। ठीक है, रदरफोर्ड। क्वेश्चन नंबर 30, सबसे हल्का तत्व कौन सा है? तो सबसे हल्का तत्व है हाइड्रोजन। कौन सा है? हाइड्रोजन। यदि यह पूछा जाए प्रश्न में कि सबसे हल्की धातु कौन सी है, तो आंसर होगा lithium. Okay, next question number 31, sir Thomas Roe किस वर्ष भारत आया? तो यह 1615 ईस्वी में भारत आया था। ओके, क्वेश्चन नंबर 32, रामोसी विद्रोह कब हुआ व इसका नेतृत्व किसने किया? तो इसका नेतृत्व किया था चित्तूर सिंह ने और यह हुआ था 1822 ईस्वी में। ओके, क्वेश्चन नंबर 33, अहोम विद्रोह कब हुआ व इसका नेतृत्व किसने किया? तो यह 1828 से 1829 ईस्वी के बीच हुआ और यह गोमधर कुंवर के नेतृत्व में विद्रोह हुआ था। ओके, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, भारतीय ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो इसकी स्थापना की थी, की गई थी केशव चंद्र सेन के द्वारा। जैसा कि आप जानते हैं ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राममोहन राय ने की थी और बाद में ये दो भागों में विभक्त हो गया था, द्वारकानाथ टैगोर और केशव चंद्र सेन, इनके बीच मतभेद होने के कारण। तो केशव चंद्र सेन ने भारतीय ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, वाइकॉम सत्याग्रह किस राज्य में हुआ? तो वाइकॉम सत्याग्रह ये केरल में हुआ था, त्रावणकोर में। इस तरह से भी पूछा जा सकता है कि वाइकॉम सत्याग्रह किस राज्य में या कहाँ पर चलाया गया, तो आंसर होगा केरल। 1924 ईस्वी में हुआ था ये। क्वेश्चन नंबर 36, समाज सेवी संगठन सेवा सदन, समाज सेवा संगठन सेवा सदन की स्थापना किसने की थी? तो इसकी स्थापना की थी बहराम जी मालाबारी ने। ओके, क्वेश्चन नंबर 37 है, इनाम कमीशन का गठन किसके द्वारा किया गया? तो इसका गठन किया गया था लॉर्ड डलहौजी द्वारा अठारह सौ बावन ईस्वी में। ओके, क्वेश्चन नंबर 38, रैले आयोग के गठन का क्या उद्देश्य था? तो इसके गठन का उद्देश्य था विश्वविद्यालयों के संबंध में आकलन करना। Okay, next question number 39, Leader के संपादक कौन थे? तो यह एक समाचार पत्र था, इसके संपादक थे मदन मोहन मालवीय। कौन थे? मदन मोहन मालवीय। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज का अंतिम प्रश्न क्वेश्चन नंबर 40, हके शर्ब नामक सिंचाई कर लगाने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान कौन था? तो इसका आंसर है फिरोज शाह तुगलक। कौन था प्रथम सुल्तान? फिरोज शाह तुगलक। तो फ्रेंड्स ये आज के 40 महत्वपूर्ण प्रश्न पूरे हुए सामान्य अध्ययन के, और आने वाले एग्जाम्स जैसे कि यूपी विधान परिषद सचिवालय में जो RO ARO की वैकेंसी है उसके लिए, RO ARO 2016 के मेंस के लिए, या अन्य जो नई वैकेंसी यदि आती हैं RO ARO की या अन्य कोई वैकेंसी जिसमें कि ऑब्जेक्टिव प्रश्न पत्र के अंतर्गत सामान्य अध्ययन का प्रश्न पत्र आता है, तो उसकी तैयारी के लिए आप EKAAKSH TUTORIALS को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए यदि आपको पसंद आए, और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें जिससे आपको सभी नोटिफिकेशन समय से मिल सकें। तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।